Good morning student, last class में बेटा हमने दारामपी शुरूम कर ली थी, दारामपी की हमने सरंचना पढ ली थी दो परकार की दारामपी थी, दौनों की सरंचना में पढ ली थी, उसका सिद्दान दौर किरिया वी भी दिगती करेंगे और उसके बालद के सुग्राइटा जाये पहला तो तो केवल तो की बात करें तो सुग्राहिता से मतलब है धारा मापी की सुग्राहिता से मतलब है कि धारा मापी में अल्पमान की धारा परवाइद करने पर या अल्पमान की अल्पमान की धारा परवाइद करने पर भी विक्षे खुत्पन हो इसे हम दारा मापी की सुग्राहिता कहते हैं प्रिवसर लिखो दारा मापी की सुग्राहिता से तात्पर्य है कि यहां ऐसे लिख लेंगे दारा मापी की सुग्राहिता से नक्लब दारा मापी की सुग्राहिता सुग्राहिता से तात्पर्य है कि धारा मापी में अल्प धारा परवाईद करने पर या अल्प वोल्टा आरोपित करने पर वोल्टा हम आरोपित करेंगे धारा मापी में अल्प वोल्टा आरोपित करने पर भी करने पर भी धारा मापी में विक्षेप उत्पन हो इसे हम धारा मापी की सुग्रायता रहेंगे अल्प धारा परवाईद करो या अल्प वोल्टा आरोपित करो तो भी उसमें विक्षेप उत्पन हो तो उसको हम अधारा परवाईद करते हैं धारा सुग्रायता अधारा सुग्रायता करेंट सेंसिटिविटी इसको जानते हैं कि आई बराबब सी अपॉन एन एबी इंटू फाई अर्थार आई समानुपाती फाई अगर मैं यहां से फाई बटा आई यहां अगर मैं लिखना चाहूं फाई बटा आई तो यहां फाई बटा आया अपन एने की ऊपर चला जाएगा एन एबी बटा सी जिसको इसको आप में बोला था तो एने बटा सी जाओ क्या हो कि आपके हैं यह जो आई बटा फाई आई इसी कॉम धारा सुग्राहिता बोले तक हैं इसी कॉम क्या लेकेंगे एस आई है अर्था आई 201 फाई बटा आईर भी जारामाँफिमें एकांग घारा परवाईत करने से उत्तों बिख्षिदाइव जार मीके सुझत राज ह सुझत राजुत करेंए हम लेखेंगे लुक्तला भाकी में की भाणर मापी फाने यह का फान्भा परवाईत करने पर यहिआ है करने पर धारा मापी में धारा मापी में पुत्पन विक्षे, मतलब फाई, अगर आईकमान एकान को तो ऐसे बरावर फाई, धारा मापी में पुत्पन विक्षे, धारा मापी की धारा सुग्राहिता कहलाती है, दारा सुग्रहेता चैलाथी है तै यह दही वासा इंपोर्ट इन्ता पुछी जाती है जाए चानका कहलाथी इसको ओ causית दारा मापी की क्या गेंगे दारा-सुग्राईता आगर दारा मापी में एक हम गप दारा परवाईट करू तो उससे उत्पन विक्षेप ही धारा मापी upward की धारा सुगता कहा ह药ा थी अब हम इसको कैसे बढ़ा सकते हैं धारा मापी की धारा सुगते हैं कैसे बढ़ाई के सक्क्राइग रिखा है 5 अब आफ्केड़ देक पास उतर अब प्रहते लिए ता इसका में एक बटा sig ऐसा ही का आपके पास पूंचा जाएगा धारा मापी की धारा सुग्रहिता कैसे बढ़ाई जा सकती है या कैसे बढ़ाई जाती है कैसे बढ़ाई जाती है सवाल समझ में आगा है धाला मापी की धारा सुग्रहिता को कैसे बढ़ाया जाता है यह पूश्यन अपने पस ठीक है तो ऐसा ही का मान बढ़ानी के लिए इस सूतर के इसारव से देखे आपन तो एन का मान बढ़ा सकते है तो उपर वाले तिल्नों मान बढ़े तब ऐसे भड़ेगा और सी का मान बढ़ाकर हम धारमापी की द्रावा सुन रहे ते बढ़ा सकते हैं परन्त उससे क्या होगा जब एन ए और बी को बढ़ाएंगे धारमापी की जो कॉंडली होती है तामडे की कॉंडली उसमें फेरों के संक्या बढ़ाएंगे तो उसका साइज बढ़ जाएगा उसके तलिका शिक्तरफल बढ़ाएंगे तो भी उसका वजन और साइज चुंबक की शिक्तर बढ़ाएगे दियाद से लिएना इसरतS को और करें बढा कर बढाई जा सकती है। c आ debi कर विzna को आएंगे जो मैंने भूता आपको एसे क dalampoo की सुख्रायटा बढ़ाने के विए जो मैंने भता है अब धारा-मान डर्मापी की सूख्रायटा मचा क्या जाते है और S2 ऐसे अपने बोला था एकांग के विक्षेप की लिए अवसे बल आगूरं एंजन बला गोलट होता है और इसका सुत्र होता गटा C बराबर पाई बराबर पाई नीता ऑर की गए फील चार गटा टुल के लेत के चुरो सुत्र याद लगना एक सी का अम मुझे ट्रीक मौन करने सी कम drills करना है तो पक्या हैनी शुर्न द्यान ऑं यहां से निय्क्ता होता है अपरूपन घोलांगक का उसका अपाइब रूपन घुंद कशुर के तार का परता हो दीया होगे निंटा निंटा लिखलो आपके जो जाओगे को तो होस्फचि अब दो जो हमेशा कम होता है सबसे कम इसी कम होता है इसलिए आपसे ये सवाल पुछा जैसे पेकजाब है कि धारा मामी के निर्मान में फोश्प और ब्राँज के तार का उपयोग क्या ज़ता है किसी और धातु का तार रेलो ऐसा क्यों नहीं किया गया क्योंकि हुम्हें धारां मामी के धारा सुग्ऱहिता बढ़ानी होती है और धारां सुग्रहिता तब बढ़ेगी जब हम फोرض का तार लिए तो इसके लिए अप्रिट नोनान पुरन सबसे कम होगा और क्योंकि अप्रिट चनल कम होगा तो सीhesia कम होगा अलए साह नेटा आपको समझेा आर तार की तिर्जा तार की तिर्जा होती है तो आमें धिसन रही थाएं आपको पूरा लिखना इस तरह से एक्स्प्रेंग किया अनसर आपको लिखना है के वुछन है अगर पूचे गया है धारा मापी की धारा सुग्राइता कैसे बढ़ाई जाती है तो आप सीधा सुग्राइता का सुटर याद रखोगे दुमाग में कि सुग्राइता का सुटर A.C.P.I, P.I.P.K. और K का सुटर C अपॉन N.A.B. था तो 1 अपॉन K é N.A.B. अपॉन C हो गया धारा मापिकी धारा सुग्राइता बढ़ाने के लिए हम दारामापी के कुंडली में फेरों के संक्या बढ़ा कर, कुंडली के तल का शिक्तर बढ़ा कर, जुम्बे के शिक्तर का मान बढ़ा कर, दारा सुग्राइता बढ़ा सकते हैं, तता सी के मान में कमी करके भी हम दारा सुग्राइता का मान बढ़ा सकते हैं, पर अरता हम सी का कम करके दारा सुख्राहिता बढ़ासे का बढ़ााने के मैं तरह बढ़ायकता प्रणार और सुख्राहिता बढ़ाएंगे हैं और य multiplied सुद्र के खी बढ़ा हम स्धतर के लिए खान संहीं आंप अगला टोपिक इसमें है देया वैसे ही वर्टाusion can with करें देखो बैटा वटा सुग्राइटा क्यों टांड हुआ जुन्हें दीहां रखना दूसरा का है वर्टाइक सुग्राइटा इसको ऐसे जिन करते हैं वल्टेज अधार नहीं लिखा है उसका जो सुत्र है यह परिवासाँ पहुत असे बराबर लिखा जाएका सुत्र फाई अपॉन दारा मापी में या दारा मापी में एकांक वल्ट ता आरोपित करने पर एकांक धारा के जगेंगे जो नहीं को जाएंगे एकांक वल्टता पनि तर्मीत करने पर धारमापी की दारा-सुझाइटा नहीं वोल्टता सुझाइटा कह जाती है इसको फिर गोल भॉटता सुझाहिटा दारा मपी में एकांक वोल्टता अारूपीत करने तो जिस लगाने पर दारामापी में जो विक्षे बुत्पन रोगा वो दारामापी की वड़ता सब्रहेंता कहलाता है जिसको अपन किसे करते हैं लिए अगर दारामापी की कुंडली का परती रहुत जीव हो भी नकर दारामापी क्या परती लोग कितना हो जी इसमां परवाइत कि धाराइए हो तो इसके शिरोग के मत्या मत्य हो विए वे अंतर उत्पन होगा deux वह जाता मैं क्योंदााइए टुवग जी वह अइजुआ लिग्स एक्द में में देखन Karl वैल कि भटान अभी धारा सुक्राइटा जिसको एसा इसे निदेशित करें ने तो एसली पराबर एस आई बटा कापटल जी यहां का सुतर आगे यह वालता सुक्राइटा का सुतर हो गया इस तरह से हम लिख लेते हैं तो आपने तीन टॉपिक बिसके स्टर लिए सुपिक बोलता सुक्राइटा अभी एक ओर, टॉपिक बचा इस दृदा, भाटक बिकिताइट परीवास्ट брes. कझान को पshi जाते हैं एक से निर्देशित करते हैं तारा सुद्रहिता की युद्करम को दारामाप्णी की दक्स्तान कहते हैं मतलब एक्स बराबर वन अपन एस आई जो कि एस आई बराबर फाई बटा आई इसलिए एक्स बराबर सुतर क्या हो जाएगा आई बटा फाई कैसे परिफासित करोगे आताया धारामापी में एकांख विक्षेव एकांख विक्षेव अगर फाई का मान एक ले लूँ एकांख विक्षेव के लिए आवश्यक धारा को अधर धारा मापी में एकांग विक्षेट के लिए आवश्यक धारा को धारा मापी की दख्स्तान कहते हैं धारा मापी की दख्स्तान को कहते हैं कि दारा इकाल के लिए फाइक कवाने एक हो जवकित दिखतान के थे अर्था घर्षोग दारा की य०्ध क्रम को दार्म आपी के द Told परिवस्त कर सकते हैं अब देखों और वर्ड मेंटर का निर्माण कैसे करते हैं जोड़ता है इसमें बीच में चोटा सा टॉटीक हो रहा है संट का मतलब होता है एक अल्ग पर्तिरोद को किसी परिपत में समालता करम में जोड़ता है कि फ्टीक है संट का मतलब क्या होता वेटा जोटा सबसर लेछने कि जरुत नहीं यह जब मतलब बना हों है तो ace मतलब संद पर्तिरोद मतलब समालत करम में किसी परिपत में जोड़ा गया हिल्गें इसकि करते हैं तो सबसे हम बात करται अब आगे मुझे उसी गैलवनोमेटर से उसी धारा मापी से मुझे धारा मापनी हो तो कैसे मापू गड़ेक हो आपने एक धारा मापी या धारा मापी पपन कैपटल जी से इस तरह से निर्दशित करते हैं अचानक से अगर धारा कमान भढ़ जाता है ठीक है तो क्या होगा इसकी कुंडली नस्ट हो सकती है इसके अंदर जो संक्यतक होता है वो तूंट सकता है ठीक है इसके अंदर जो फोस्वोर ब्रॉंज का तार होता वो तूंट सकता है एक-एक अधिक धारा प्रवाइद करने से इसलिए उस कुंडली को दारा मापी की कुंडली को नस्ट होने से बचाने के लिए मैंने इसके समानतर करम में एक संट पर्तिरोद चोड़ दिया अब अगर धारा कमान ज्यादा होगा नो कि इसमें धारा कम जाएंगी इसके वज़े से कुंडली नस्ट होने से सवाल यह है कि आपसे question ये पूछा गया कि धारामापी की साहिता से अमेटर का निर्माण कैसे किया ज़ता है तो आपके दिमाग में एक ही सवाल रहना चीए धारामापी की साहिता से अमेटर का निर्माण करने के लिए धारामापी के स्वामांतर करम में एक अल्व परतिरोद या संद परतिरोद जोड दिया जगता है उसके बाद ये विवस्ताईक अमेटर की बाती विवाद करती है ये अमेटर की तरह काम करती है ये परशन आपसे दूस सखता है जम अब आप गैल्वनोमेटर वाला दो ताड़ा के बलावर आमेटर आपने पढ़े दारामापी दो परकार के बढ़े किसी भी दानामापी को उठालो और उसके समानतर करम ने संद परति रोद जोड़ा हो और फिर वो एक आमेटर की बाती विभार करते हैं ठीक है नोगो डाइकरम आपको इसका पूरा एक्स्क्राइशन बताता हूं कि इसमें इसका तुल्ले परति रोद कैसे निकाले इसंद परति रोद का मान क्या होगा यह जो धारा आई जीस का मान क्या होगा वो सब हम ज्यान कर लिए अब पेटा इस लाजिक से जानते हैं कि अ जीखते हम अमने कुछ नियाता है हमने संटीक करती ुसकी चाहरunn पाप मिलें करती आए जीए पर्ति रोध जीण इंटू कापटल जी वी एस का मान कुछू इसके सिरों के मते विद्वांतर परतिरोद आइस दारा आई एस तो आई एस इंटू कापटल एस इसको और सिंप्लिफाइए करें तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं इसको वज़र दो उपर वाली समय करने आजयेगी दोनों बक्षों में एक चोड़ दो जी बटा एस ब्लस वन बराबर आई एस बटा आई जी प्लस वन दोनों बक्षों में एक चोड़ दिया इधर लगतम गिया S, उपर आगया G plus S बटा S, इधर लगतम है आपका IZ, उपर आगया वेटा I S plus IZ, अब मुझे IZ लियाब करना है, तो उल्टा कर दो इसको, उल्टा कर दो, इस वाली रासी को इधर देखो, IZ बटा I S plus IZ, और I S plus IZ को क्या लिख सकता हूं में, I, ठीक है बराबर S बटा G plus S, इसको इधर ले जाओ, इसको चूंकि I S plus IZ को क्या लिख देंगे, I, तो आपके पास समय कर दो बन गई, IZ बटा I, बराबर S बटा G plus S, आपको तो क्या गया सकता हूं में तो बेटा, क्या बल आइजी, ग्यालोमेटर की धारा क्यों की जारी है, तो अ बाइजी दो आगया, capital S बटा G plus S, इसमें से धारा गैंट करनी है, कुल धारा इसके समांतर करम बाला परतिरोद, बटा कुल परतिरोद, ये सुतर रहिए, ठीक है न, उसके बाद, मानलो, I, S गयात करना है, तो कुल धारा इसके समांतर करम बाला परतिरोद, जी बटा G plus S, ज्यान इजले कर सकते हैं एपनीजीग ने ठीके यहा मुझे संट परतिरोध के मांद गयाद करते हैं मुझे केवल एस का मांद करना है तो यहीं ज़े पन्द स्कामान गयाद कर सकते मैं इसको गणते हैं ऐसको बोलते हैं इसको संट परतिरोद का माल कितना होगा इस उतर से हम ग्यांद कर लेंगे तुल्य पर्तिरोद दो समांतर करम ने पर्तिरोद है तुल्य पर्तिरोदा पोलो G-S b. responsible G-S ली क्लास इस से आमेंटर के विए आमेटर के लिए हमने क्या किया है इसके समांतर करम ने एक अल्ब परतिरोद जोड़ दिया उसके बाद हमने दो तीन चीज़े ग्याद कर ली कि दाराम आपी में धारा कितनी प्रवाइत होगी संड परतिरोद का मान क्या होगा तो ले परतिरोद कुछ है तो हम ऐसे ग्याद कर लेंगे इसे परकार अपण वहल्ट मिटर का निर्मान दोएगी बट इस फ्रोड़ासा उल्टा सोचेरी अब हम बनल गया है अब बात कर्ते देखो अब नग सकते दरशारा देख धाराम आपी की साहता से वहल्ट मिटर का निर्मान कैसे किया जाता है इसके स्थ्झेंट काicon अपके पास वही धारामापी थाट जोड़ा गैनल मंटर करूं सकता है जोड़ांगे निर्माण में जोड़ा जाता है। तो वोल्ट मेंटर का निमान आपके पास वही दारा मापी था गैलवानामेटर जी ठीक है इसमें दारा सपोस्थ आईजी परवाइद हो रही है मैं आपसे सिरों के मत्धे वी विवांतर आराफित करो और विवांतर का मान जादा होगा तो के इसकी कंडली नस्वक्त हो सकती है ज्यांदा भुपार अढपत करने से कंडली नस्वक्त हो सकती है इसका पैंटर तूट सकता है पॉश्टकर नोच का तार तूट सकता है इसलिए हमें बता है कि स्राणी करम में वॉल्टा जो है अब भिन बिन होती है आमने क्या क्या उच पर्ति रोध आ रहे जिसके स्राणी करम में जोड दिया तो जो आरोपित विबुवांतर है वो कुछ विभूअंतर इहां पतन होगा पतन होगा कुछ यहां पर होगा ठीक है ना तो जालतर पतन यहां हो जाएगे क्या इन चुछ अबकॉन आप देखो ज्यान से कि अपने पास दोग अफ्यड़ार और गालों a मेंटर की शिरों के माते विबवांतर V1 है और इसके शिरों के माते विबवांतर V2 है विवाउ पतन होद तो हम कंसेpt से जानते हैं कि वी बनाबर ब्लस V2 V1 दारा IG परति रोग G तो IG इंटो capital G प्लस V2 दारा IG बहर ये स्रेंडिंगरफ के धारा समान होती है परति रोग RH तो IG इंटो RH मालो आपसे IG पूचे है तो IG का सुपर क्या होगा यहां से कौमल ले लेंगा IG और याट कर लेंगा यहां मालो आपसे RH पूचे है तो RH के लिए क्या करना होगा इसको प्रक्षान तरगे कि इधर लो IG इंटो RH बराबर V-IG इंटो capital G कि अबल आपको तो RH जी है तो IG का पूरी समीकर में भाग देता हो RH का मान आगया V बटा IG माइनस capital G IG से IG कट जाए आपसे पूचे इसका तुल्य प्रतिरोग में जूड़ जाता है G प्लस RH लिखने की जड़ोते हैं अब अपने एक सवाल करते हैं ठीक है न, कौनसेट आपको समझ में आगया स्नाइनी करब में विवांतर अलग धारा समान हमने भी बराबर रिवन प्लस विटो लिखा है यहां से RH का मान इंपोर्टेंट होता है वो घ्यांत कर लिए IG भी घ्यांत कर सकते हैं तुल्य प्रतिरोग भी घ्यांत कर सकते हैं सवाल समझ में आगया हो आपको वोल्टमेटर के निर्मान के लिए दारा मापी के स्राणी करम में उच परतिरोग जोड़ दिया जाता है जिसे यह वाल्टमेटर के बांदी व्याभार करता है ठीक है आप देखो इसका सवाल एक एक सवाल कर लेते एक जांप पड़ एक धारा मापी जो है उसकी कुंडली का परतिरोग आपको दिया हूँ है निर्टी नाइव होगा किताब वाला सवाल कर लाँ सॉल्ट क्वेशन एक है और इसके लावा दो तिन अन्सॉल्ट क्वेशन है वो भी आप ट्राई करें क्वेशन में लिखा पूर्ण स्केल विक्षेट के लिए दारा मापी में आवश्यक धारा पापी के पूर्ण स्केल विक्षेट के लिए अवश्यक धारा मापी में पूर्ण स्केल विक्षेट के लिए आवश्यक धारा पांच मिली एंपियर तो अब मुझे इस धारा मापी से पांच एंपियर का आविटर और पांच वोल्ट का वोल्ट में पूर्ण बनाना है तो उसके लिए आवश्यक प्रतिदोत का मान किया है अदैं धारा मापी से धारा मापी से पांच एंपियर का आविटर वे पांच वोल्ट का वोल्ट में पूर्ण बनाने के लिए लिए है अवयशक्त प्रतिदोत चियाँ है अवयशक प्रतिदोत शॉर्ण वाले जो सॉलुशन उसमें क्या दिया हुआ है दिया होआ है एक तो जी का मत निन्यानियों एक आई-जी का मत रहता है पूर्ण स्केल विक्षेप के लिए मतलब पहले माल को जब धारा प्रवेट में कर रहे थे तो उसका जो संगेत का धारा मपिका वीच में था जैसे धारा विक्षेप किदर होगा तो उस समय उसमें पूर्ण स्केल विक्षेप हो जाता है उसके लिए आवश्यक दारा पांच मिली एंपियर अड़ता पांच गुना दसकी का फाइनस तीन एंपियर इतनी दारा परवाईत करने से भी वह विक्षेप ही तो हो जाती है सुई ठीक है भी तो अर बातों बात सुने एंपियर का पांच विक्रांक तो मुझे क्या करना हो गांच टॉडव को गैली यहल पर aucती कुड़ने से इसमें कितनी जाली है आई जिसका मान 5 इंपिर जी कमान इंजाड़ वाम मुझे सब्सक्राइब करने है इसमें जो दहरा जाएकि वो आई-जी या मैं इसको आई-एस नहीं सकता हूं मुझे लॉजिक से पता है कोई सुथर नहीं चानता है भूल गया सकता है माल वस्तुतर द्यान में नहीं बड़ अगर मुझे यह धियान में है कि अमेटर बनाने के लिए समानतर करम में अल्प परतिरो जोड़ा जाता है अगर आपने असा करिया तो आपको आपको सवाल स्वावल Hersa LOOK अब आपको पता हैं इस समानतर करूम में विभवाव पतन सवावरा जितना होगा होता ही ह batch आपने और और यहा वी थी कुछनी करना वीजी का माल क्या होगा आईजी इन्टु इन् imitation इस कमान कितना होगा इस इसको आप I-I-Z भी लिख सकते हो इन्टू कैपटल S अब आपको केवल S गयात करना बाकर सब तो पता है इस I-I-Z को नीचे ठेक्टो आइजी भाटा I-I-Z इन्टू कैपटल-Z इन्टू कामान बोलो सवाल से देख्टे-पांच मेली अपर पांच भुना दसकी गाथ मैनस तीच बाटा आए कामान बोलो पांच एंपियर का में पर बनाना है कैपटल आपके परास माइनस आइजी कामान बोलो फिर से पांच भु मिल्यंपर माइनस करूंगा तो पए फरक पांच मिल्यंपर बहुत चोटी वैल्यू है इसको पर नकन्य मान सकते हैं करना कि इसाफ से पूरा भी हई कर सकते हैं यह मान आगे 5 पुना 10 की आप माइनस 3 बटा 5 इसको नकन्य मान दें 5 से 5 कर लिया बहा निद्धार मताही या आग क्या पॉइंट बनाओ अल्प मान है विल्कुल अल्पी होता है तभी तो समांतर करम में जोड़ने से हैं मिल्मान हो गया अल्पी होता है यह मान दूसरा देखो पांच वॉल्ट का वॉल्टिमेटर बनाना है यार रखो तो वही गैर्वनमेटर था जिसमें जारा आईजी ब्रैरी थी उच्छ पर्ति रोद आरा एक समांतर सरे निकरम में जोड़ने से हैं एक वॉल्टिमेटर बनाना है ठीक है वी का मान पांच वॉल्ट है अब मैं यहां तो यहां फिर आप हो भी वह अंतर वालतों फलसर था कि बेन संसर कैसे लिकालेंगे वोचेकर लोग देखो मैं आपसे बोलो कि इसके सिरों के मत्रें भी बहां तर V1 यह आपके V2 तो V बराबर V1 प्लास V2 V बराबर V1 IZ इंटू कापटल G प्लास IZ इंटू कापटल S सोरी S के लिए का आरच है मुझे यह चीए इसको मैं धर लिया हूंगा आरच के सुतर आपके पास आगे था V2 IZ माइनस कापटल G V का मान बोलो 5 बोलो IZ का मान 5 दिली एंटियर यही था माइनस Z 99 आगे देखो बेटा ज्यान से आगे हल करो 5 से 5 गट गया 10 के पाट माइनस 3 उपर जागे 1000 हो गया 1000 माइनस 901 ओ पुछ पर्थिनोद का मान कितना आया 901 ओम समस्रेणे कराम में जोड़ने से 5 वर्ट का वर्ट मेटर हो जाएगा 5 वर्ट का क्या बन जाएगा वर्ट मेटर इस प्रकार से यह चेप्टर कंपलेट कर लिए हमने कहीं कोई दिक्कत नहीं आए कि हम उसको अगले ग्लास दे स्टार्ट करेंगे में आज के लिए काफी इतन है थैंक यू